बागेश्व धाम के पिठा दीश्वर पंडे धीरेंद शास्त्री के भाई सालिगराम गर्ग उपसौरफ को पुलिस ने गिरफतार कर कोट में पेश किया। पुलिस ने कोट से सालिगराम की नए एक हिरासत की मांग की थी सभी पक्षो को सुनने के बाद कोट ने आरोपी सालिगराम को जमानत दे दी। बागिशवर धामवाले धीरेंद करशन शास्त्री के छोटे भाई शालिगराम गर्ग पर पुलिस ने दो दिन पहले F.I.R. दर्च की थी। उसका एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें वो सिगरेट पीते हुए और हाथ में कच्टा लेकर एक शालिस हमारों में लोगों को धमकाता हुए में जड़ा रहा था। तब बवाल होने पर पुलिस ने S.C.S.T. अधिनियम के तहत मामला दर्च किया था। वकिल शिफ्रताप सिंग ने बताया कि शालिगराम गर्ग और राजाराम तिवारी को पुलिस ने गरफतार कर कोर्ट में पेश किया यहां दोनों पक्षों की और से बहस की गई कोर्ट ने दोनों आरुपियों को 25-25 जार रुपे के मुशलके पर रहा करने के आदेश दिये अदालत में दलील रखी गई थी कि जो वीडियो बताया गया है उसमें कच्टे की बात कही जा रही है लेकिन वह इस पस्ट रूप से दिखाई नहीं दे रहा है दूसरे वीडियो पर तब तक रिश्वास नहीं किया जा सकता जब तक कि उसकी इस पस्ट रूप से जांस नह पामला घंबीर है आरोपियों ने दलित परिवार के घर शादी में हंगामा किया जाती सुचक शब्द कहें फायर किया गया आज भी परिवार गहशत में ऐसे में आरोपियों को जमानत नहीं दी जा सकती कोड़ द्वारा कहा गया कि आपराद साथ वर्से कम सजा से दंड़ साथ में एक आरोपी अन आरोपी को भी गरबतार किया था जिससे पुलस ने आज इस पेसल कोड़ में पेस किया चुकि उसमें हरीजान एक्ट के मामले दर्ज किया गया था और उसके तहत यहां पर सुनवाई हूँ स्री पे सील पटल साब बगील साब थे उन्होंने उसमें अपनी बहस की और उपरांते न्याले द्वारा आदिस पारित की 25 जार रुपे की जमानत का आदिस पारित किया गया है वो खबरें जो आपके काम की है, वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है, हर आम और खास से चुड़े मसले, हर मसले का सटीक विशलेश, हम करते हैं सट्य का अनवेशा, तखल नियूज, आपके हद में, आप देख रहे हैं, तखल नियूज.